हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 3 जनवरी 2021 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे वैक्सीनेशन को लेकर या वैक्सीनाइजेशन का जो प्रोग्राम होगा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर जो फ्रंट पेज पे पहले आप देखेंगे, हाईलाइट देखेंगे, ये है ऑल अबाउट वैक्सीन। और वैक्सीन में बताया गया कि पहले 3 करोड़ लोगों को यानी हेल्थ केयर वर्कर्स को, फ्रंटलाइन वर्कर्स को प्रायोरिटी दी जाएगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा या रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट द्वारा। यहाँ पर बताया गया कि डेटा जो है वो फाइनलाइज किया जा रहा है और इसके लिए अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग स्टेशंस के अंदर ड्राई रन कंडक्ट करवाया गया, यानी एक तरीके से प्री प्रैक्टिस बोल सकते हैं, रिहर्सल बोल सकते हैं कि वैक्सीन के रोल आउट का पूरा का पूरा प्लान जो रेडी हो चुका है पूरे देश में। और इसके लिए कोविन करके एक सिस्टम यानी एप्लीकेशन जो उसका यूज़ किया जाएगा, आपकी आइडेंटिटी को और जो इश्यूज हैं चाहे वह एनवायरमेंटल हो, आइडेंटिफाई को लेकर, उन सबको कवर करते हुए वैक्सीनाइजेशन का पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है वो शुरू किया जाएगा। इनके अलावा भारत में सेकेंड वैक्सीन को जो अप्रूवल दे दी गई है कोवैक्सीन वैक्सीन। इससे पहले हमने पढ़ा था कि एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा जो वैक्सीन बनाई गई थी और जिसमें Serum Institute of India partner company के रूप में था कोविशील्ड, उसको अप्रूवल दे दी गई थी इमरजेंसी यूज़ के लिए, राइट। इनके अलावा ये जो दो ही न्यूज़ है कोवैक्सीन को लेकर और India cultures new strain of corona virus, इनके बारे में हम रिस्पेक्टिव जो पेज नंबर 8 पे यहाँ पर लिखा गया है वहाँ पढ़ेंगे, क्योंकि वहाँ अच्छे से इन्होंने डिटेल से बताया है, ठीक है। तो ये फ्रंट पेज पे पहली एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन थी कि क्या इसमें आज हमें देखने को मिलेगा। इनके अलावा सेकंड इसी पेज पे आप देखेंगे यहाँ पर है L E T leader held ahead of F A T F meet, meet यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की मीटिंग होने वाली है। उससे पहले एल ई टी यानी लश्कर तैयबा एक टेररिस्ट ग्रुप है, उसके लीडर्स को जो है वो अरेस्ट किया गया। ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स क्या है और क्यों पाकिस्तान इन टेररिस्ट को अरेस्ट करना चाहता है इससे पहले, इसकी मीटिंग से पहले, उसको हम थोड़ा समझेंगे। 26/11 में मुंबई में अटैक किया गया लश्कर तैयबा द्वारा और बहुत से निर्दोष भारतीयों को, हमारे पुलिस पर्सनल को, सिक्योरिटी पर्सनल को कहीं ना कहीं उनकी हत्या कर दी गई। और उसके बाद अभी तक देखिए कितने साल हो गए, 12-13 साल हो चुके उस चीज़ को, और अभी भी प्रॉपरली जो ये ऐसे लोग हैं टेररिस्ट है पाकिस्तान में खुलेआम घूमते हैं। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की मीटिंग होने वाली है। इससे पहले इसकी मीटिंग हो, इसको हम थोड़ा सा समझेंगे कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है क्या। अगर आप ये वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की, और इन्होंने इनमें अगर आप देखेंगे कि ये इनका बेसिक पर्पज़ क्या है, यहाँ पर एक ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग यानी मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर या जो टेररिस्ट को फंडिंग होती है उस चीज़ को ये एनालिसिस करती है कि ये इस तरह की चीज़ें ना हो। और यहाँ पर आप देखेंगे ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, ये ध्यान रखना, ये इस तरह के जो वर्ड यूज़ किए जाते हैं इंटर गवर्नमेंटल बॉडी, ये पूछे जा सकते हैं। तो इंटरनेट इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, यानी अलग अलग सरकार इसमें पार्टिसिपेट करती है। हालांकि 200 प्लस कंट्रीज़ के मेंबर्स अलग अलग जो इसमें पार्टिसिपेट करते रहते हैं। बेसिक पर्पज़ क्या है, एक तो जो क्रिमिनल है डील करते हैं पैसे में, चाहे वो इलीगल ड्रग्स हो, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो, दूसरे क्राइम्स हो, उन सबको जो है काउंटर करना, रोकना है। और इसमें ये यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर एक सेकेंड, यहाँ पर टोटल 39 मेंबर इसके अंदर है, 37 कंट्री है और 2 रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। आप इसको जस्ट पॉज कर लेना एक सेकंड के लिए और इन कंट्रीज़ को ज़रूर एक बार देख लेना। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें इंडिया है लेकिन पाकिस्तान नहीं है, ठीक है। ये आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलेगी। और हमारे नेबरिंग में देखेंगे तो चाइना आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इन कंट्रीज़ को एक बार जस्ट विजिट कर लेना। यूरोपियन कमीशन और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, ये दो ऑर्गेनाइजेशन इसके अंदर है, बाकी 37 कंट्रीज़ हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ये यहाँ पर न्यूज़ में क्या है। देखिए, पाकिस्तान एक ब्लैक लिस्ट होने का डर रहता है इस इस रिपोर्ट के अनुसार। अगर ये एक्शन नहीं लेगा तो पहले भी उनको टाइम दिया गया था कि इनकी मीटिंग, यानी अब फरवरी के अंदर मीटिंग होने वाली है, और इस मीटिंग से पहले इनको यहाँ पर कहा गया कि 27 पॉइंट का एक एक्शन प्लान दिया गया था कि आप उस पर एक्शन करना पड़ेगा, आप उस पर काम करना पड़ेगा जुलाई 29 में, 19 में। और ये ग्रे लिस्टेड है फिलहाल पाकिस्तान। अगर पाकिस्तान इसी लिस्ट में ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट हो जाता है तो मैंने पहले ही बोला था ये काफ़ी भारी, काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है पाकिस्तान के लिए। रीज़न इज़ दैट कि इसको ब्लैक लिस्ट होने की वजह से जो इकोनॉमिक सैंक्शन यानी जो आर्थिक प्रतिबंध फेस करने पड़ सकते हैं वो किसी भी कंट्री के लिए इतना ईजी नहीं होता। पाकिस्तान के लिए तो वैसे भी नहीं होगा क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो इतनी अच्छी नहीं है, डेट जो है कंट्री पर जीडीपी का लगातार बढ़ रहा है। तो इस इन सब वजह से पाकिस्तान के लिए मजबूरी है कि इनके ऊपर एक्शन लेना, ठीक है। तो यहाँ पर ये न्यूज़ है। इसके अलावा लास्ट इस साइड आप देखेंगे, एक सेकेंड, ट्रेड डेफिसिट जो है वो ग्रो कर रहा है, ग्रो किया उसने 15 बिलियन डॉलर, यानी ये एक पॉजिटिव न्यूज़ नहीं है ये। ट्रेड डेफिसिट का मतलब क्या होता है, व्यापार घाटा, यानी जब हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हैं उसके बीच में जो डिफरेंस होता है। फॉर एग्जांपल हमने इंपोर्ट आयात ज़्यादा करा, निर्यात कम करा, तो एक डेफिसिट हमारा बढ़ा, तो ये 15 बिलियन डॉलर के आसपास जो वो उसमें इंक्रीमेंट देखने को मिला है, 15.71 बिलियन डॉलर उसमें राइज, उसमें जो है वो बढ़ोतरी देखने को मिली। इनके अलावा प्रिलिमिनरी डेटा जो रिलीज़ किया गया मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स द्वारा, और इसमें जो अगर आप बात करेंगे इंक्रीज इन शिपमेंट को लेकर जो ज्वेलरीज है, जेम्स है, इंजीनियरिंग है, केमिकल्स है, इनके बारे में बताया गया कि इसमें कहीं ना कहीं डिक्लाइन देखने को मिला। इनके अलावा सॉरी, इनमें जो पॉजिटिवली चेंज देखने को मिला एज कंपेयर टू नवंबर, यानी नवंबर में डिक्लाइन देखने को मिला था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा पॉजिटिवली चीज़ें हुई। लेकिन ये पूरा का पूरा जो है वो ट्रेड डेफिसिट क्यों हो रहा है भारत के अंदर, उसको समझने के लिए एक और इन्होंने डिटेल से भी बताया इसी के बारे में, ट्रेड डेफिसिट के बारे में। इस पेज पे आप देखेंगे trade deficit grows to 15 billion dollar. इसमें आपको डिटेल से चीज़ें बताई गई, एक्सपोर्ट ग्रोथ क्या रही, इंपोर्ट ग्रोथ क्या रही, ये हमारे लिए पढ़ना थोड़ा ज़रूरी है। पहली बात तो भारत की जो एक्सपोर्ट ग्रोथ है वो डिक्लाइन कर गई, उसमें कमी हुई 0.8% की, और इंपोर्ट जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ा है। तो इसी वजह से जब हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, एक्सपोर्ट कम करते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है कि उसका इम्पैक्ट होता है कि ट्रेड डेफिसिट जो वो बढ़ता है। अब ट्रेड डेफिसिट बढ़ने के कई सारे रीजन्स हो सकते हैं कि क्यों बढ़ता है। अगर हम बात करें इंपोर्ट की तो उसमें चीज़ें चेंज हुई है और एक्सपोर्ट है उसमें भी चीज़ें चेंज हो रही है, अप्स एंड डाउन्स दोनों में देखने को मिल रहा है। लेकिन ओवरऑल जो है वो हम लोग क्या कर रहे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे पॉजिटिवली अगर हमारे लिए, जैसे आयरन और है, ऑयल मिल्स है, carpet, pharmaceuticals, electronic goods, fruits and vegetable, chemical, इसमें तो पॉजिटिवली चीज़ें चेंज हुई है कि ये इस पर हमने कहीं ना कहीं एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। लेकिन अगर आप देखेंगे दूसरे सेक्टर इसी में ही, जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, ऑयल सीड्स है, लेदर एंड लेदर मैन्युफैक्चर है, कॉफ़ी है, रेडीमेड गारमेंट्स है, ये ऐसे सेक्टर हैं जहाँ पर हमें कमी देखने को मिल रही है, राइट। इनके अलावा अगर आप देखेंगे इंपोर्ट वाले पूरे रीजन्स में, तो इंपोर्ट में मोस्टली हम लोग क्या इंपोर्ट करते हैं, आ, एक देखेंगे पल्सेस को हम इंपोर्ट कर रहे हैं लगातार। दाल एक ऐसा आइटम है जिसमें हम प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा करते हैं और इंपोर्ट भी बहुत ज़्यादा करते हैं। गोल्ड को इंपोर्ट करते हैं, वेजिटेबल ऑयल है, केमिकल है, मशीन टूल्स है, pearls, precious and semi precious stones के बारे में। यानी अगर आप ओवरऑल पूरे के पूरे सिनेरियो में देखेंगे तो हमने ट्रेड डेफिसिट को कहीं ना कहीं इंक्रीज ही किया, व्यापार घाटे को बढ़ाया ही है। और इसमें जो डेटा दिया गया है, यहाँ पर जो परसेंटेज दी गई है उसको याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। मैंने पहले ही बोला कि मंथली डेटा होता है और डेटा में मंथली वाइज या वीकली वाइज आप कैसे कितना डेटा कलेक्ट करेंगे, हम ओवरऑल एक पूरा एनुअल सिस्टम को देखेंगे जब इकोनॉमिक सर्वे आएगा। इनके अलावा ये इंपॉर्टेंट होता है कि हम क्या चीज़ें इंपोर्ट करते हैं, क्या एक्सपोर्ट करते हैं, क्योंकि जो आत्मनिर्भर भारत है या सेल्फ रिलायंट इंडिया है, ये डायरेक्टली इन चीज़ों से लिंक करता है, तो उसका कहीं ना कहीं लिंकेज बनकर सवाल आपसे पूछा भी जा सकता है। इसके बाद पेज नंबर टू पे मिलेनियम सिटी गुरुग्राम के बारे में एक ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम को थोड़ा सा इन्होंने बताया, तो हम उसको थोड़ा सा देखेंगे ताकि इस तरह के क्वेश्चन को ट्रैफिक मैनेजमेंट में या टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन में कोई सवाल पूछा जाए तो वो हम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिखा गया कि गुरुग्राम जो है यूज़ करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को। देखिए ये इंपॉर्टेंट है टेक्नोलॉजी के परस्पेक्टिव से। एक एनेबल्ड सीसीटीवी नेटवर्क किसके लिए यूज़ करेगा, एक तो सर्विलेंस के लिए, ट्रैफिक मॉनिटरिंग के लिए, और ये कैपेबल करेगा क्राउड डिटेक्शन को लेकर। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये है। इनके अलावा अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट्स को और फेशियल रिकग्नाइजेशन को लेकर ये पूरा का पूरा काम करने वाला है। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है काम करेगा integrated command and control centre के रूप में। इसके फंक्शंस क्या हैं उसके बारे में आप देखेंगे। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू काम करेगा और इसमें कई सारी चीज़ें आपको चेंज होती हुई दिखाई देगी ट्रैफिक मैनेजमेंट के रूल्स में, रेगुलेशंस में, या जो इसका ऑब्जर्वेशन है, सर्वेलेंस का जो तरीका है वो अपने आप में इंटरेस्टिंग है। क्राउड डिटेक्शंस को लेकर या कोई स्टोलन व्हीकल है उसको कैसे अगर वो वहाँ पर ट्रैफिक में दिखता है तो उसको कैसे मॉनिटर किया जाएगा, कैसे उसको जो है कैमरा रडार में अपने ले सकते हैं। तो इस तरीके से टेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन गुरुग्राम करने जा रहा है। तो इस तरीके का भारत के लिए अपने आप में टेक्नोलॉजी का इस तरीके से एप्लीकेशन जो है वो इंटरेस्टिंग है और ये कई सारी चीज़ों का सर्विलेंस कर सकता है, मॉनिटरिंग कर सकता है, क्राइम को भी जो है कंट्रोल कर सकता है क्योंकि फेशियल रिकग्निशन इसके अंदर होने वाला है। तो ये कई कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद पेज नंबर एट पे India cultures new corona virus strain के बारे में, यानी यहाँ पर भारत ने इसकी स्टडी करी। भारत में जो कोविड नाइन्टीन का न्यू स्ट्रेन आया था उसको कल्चर किया गया। कल्चर का मतलब क्या होता है? कल्चर जो है वैसे तो एक संस्कृति वर्ड के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट है। कल्चर एक प्रोसेस है जिसके अंदर सेल्स ग्रो हो रहे हैं अंडर कंट्रोल कंडीशन के अंदर और generally outside their natural environment, ठीक है, यानी उनके नेचुरल एनवायरनमेंट से आउटसाइड कोई सेल्स अगर ग्रो हो रहे हैं तो उसका एक प्रोसेस को बोलते हैं कि क्या बोलते हैं, कल्चर, ठीक है। तो ये जो न्यू वेरिएंट्स आया था यूके के, यूके से भारत के अंदर, इसके अंदर सिग्नेचर चेंजेस हमें देखने को मिले और हमारा जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है उसने इसको एक तरीके से एनालिसिस किया और प्रॉपरली हमने इसको स्टडी करने के लिए जो होना चाहिए था प्रोसेस उसको एनालिसिस किया और उसके बाद उसको उसके बारे में बेसिक्स इन्फॉर्मेशन जो है हमारी इंस्टीट्यूट ने हासिल करी। इनके अलावा अगर आप देखेंगे भारत में दूसरी वैक्सीन जैसे कोवैक्सीन को भी अप्रूवल दे दी गई है, तो इसके बारे में लिखा गया है। इसके बाद इसी पेज पे आप देखेंगे आईआईएम का एक फाउंडेशन स्टोन रखी गई, आईआईएम संबलपुर जो उड़ीसा के अंदर है। तो इसके अंदर दो तीन इंपॉर्टेंट बातें उन्होंने डिस्कस करी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कि ये एक फाउंडेशन स्टोन हो सकते हैं मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट, और दो टर्म का यहाँ पर यूज़ किया गया कि कैसे हम अपनी रिच हेरिटेज को जो सिक्योर कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे संबलपुरी और इक्कत टेक्सटाइल के बारे में इन्होंने डिस्कस किया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आई थिंक इक्कत जो टेक्सटाइल है ये ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के अंदर भी आती है, तो इसको आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि इस तरह के जो टर्म, इस तरह के जो वर्ड यूज़ किए जा रहे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी इन्होंने पूरा का पूरा जो अपना स्पीच था वो I I T I M Sambalpur यानी Indian institute of management Sambalpur का जो फाउंडेशन स्टोन था उसमें उसके ऊपर उन्होंने दिया। बाकी यहाँ पर दो टर्म जो यूज़ करी गई ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देश में कहीं भी इस तरह की कोई भी वर्ड्स का यूज़ किया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर साहब द्वारा तो वो आपको ध्यान रखना है, ये हमारे एग्जाम परस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इनके अलावा अगर आप यहाँ पर इसी पेज पे बताया गया कि एक्सपर्ट ने सजेशन कराया कि कैसे आप हेजर्ड्स को रिड्यूस करके जो बर्ड्स के लिए इश्यूज़ क्रिएट हो रहे हैं उनको आप कैसे रोक सकते हैं और कैसे फ़्लाइट्स के लिए भी इश्यूज़ क्रिएट ना हो, तो इसके लिए वेरियस मेजर्स के बारे में रिकमेंडेशन करी है। किसने रिकमेंडेशन करी है? वो करी है Salim Ali centre for ornithology and natural history ने। इसके अंदर मेजर्स क्या हैं? पहली बात तो location specific habitat management information होने चाहिए। इनके अलावा जो आप फूड की फूड डालते हैं वो ना हो, और एक तरीके से जो हेजिडस वेस्टेज है वो नहीं होना चाहिए। पानी को भी ध्यान रखना कि कहाँ पर आप वो कर सकते हैं ताकि फ़्लाइट्स के बीच में बर्ड्स ना आए, और क्योंकि फ़्लाइट्स फ़्लाइट जो चल रही होती है या उसमें फ्लाई कर रही होती है उस दौरान अगर बर्ड्स वहाँ पर इश्यूज क्रिएट कर सकते हैं और फ्लाइट जो है क्रैश तक हो सकती है, तो उन सबको रोकने के लिए यानी दोनों फ्लाइट्स को भी जो हमें प्रोटेक्ट करना है और दूसरा जो हमारे बर्ड्स यानी जो नेचुरल एक तरीके से हेरिटेज बोल सकते हैं या नेचुरल बर्ड्स हैं उनको भी हमें प्रोटेक्ट करना है। इसके अलावा यहाँ पर रामसर साइट के बारे में बताया गया। आसाम के अंदर एक रामसर साइट है देपर बिल, और इसी के बारे में बताया गया कि देपर बिल जो है वो किस तरीके की एक कंजर्वेशन साइट है या रामसर साइट है। रामसर साइट का मतलब क्या होता है? रामसर एक वेटलैंड्स एक एरिया को बोला जाता है रामसर साइट को, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रामसर जो पूरा का पूरा एक कंसेप्ट आया था वो एक ईरान का एक शहर था। 1971 में इसके बारे में एक एग्रीमेंट भी हुआ था। और यहाँ पर आप देखेंगे, एक सेकेंड, यहाँ पर आप देखेंगे देपर बिल जो 2002 में डेजिग्नेटेड करेगी रामसर साइट के रूप में, और इसकी जो एक्वेटिक लाइफ है उस सब चीज़ों को लेकर 219 स्पीशीज ऑफ बर्ड्स यहाँ पर मिलती है। रामसर साइट एक वेटलैंड डेजिग्नेट की गई है इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में। Convention on wetland on February 2 1972, Iran की एक सिटी है रामसर के अकॉर्डिंग, और यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रामसर जो वेटलैंड का जो पूरी की पूरी डिटेल मैंने थोड़ी सी अभी कलेक्ट करी, तो यहाँ पर देखेंगे ऑफिशियल वेबसाइट है ministry of environment forest climate change द्वारा सपोर्ट की जाती है। इसके अंदर रामसर साइट्स के बारे में अपडेशन दी गई है और ये दिसंबर 2020 में भी कुछ इसमें चेंजेस हुए हैं। तो यहाँ पर हमें बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए किस स्टेट के अंदर कौन-कौन सी इसमें आ, क्या बोलते हैं रामसर साइट है। ये पीडीएफ मैं अवेलेबल आपको करवा दूंगा Telegram पे। लेकिन यहाँ पर जो नई आई है जैसे आशान कंजर्वेशन रिजर्वेशन रिजर्व है उत्तराखंड के अंदर, यहाँ पर आप देखें ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर इंक्लूड की गई है। इसके बाद काबरताल वेटलैंड है जो बिहार के अंदर ये नई आई है। इनके अलावा लोनार लेक जो महाराष्ट्र के अंदर ये नई ऐड करी गई है, ठीक है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे दो यहाँ पर सुर सरोवर उत्तर प्रदेश में और शोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स जो है 17/11/2020 को ये ऐड की गई लद्दाख वाले रीजन में। तो ये यहाँ पर चार पांच जो है वेटलैंड को इंक्रीज किया गया है या वेटलैंड को इंक्लूड किया गया रामसर वेटलैंड साइट के अंदर। तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ, पूरी की पूरी वेब जो ये लिस्ट दी गई है, एक बार ज़रूर आप इसको देख लेना ताकि क्वेश्चन जो है हर हालत में क्रैक हो, क्वेश्चन जो छूटे ना।
इसके बाद यहाँ पर ईरान से रिलेटेड एक न्यूज़ है। ईरान जनरली दो तीन वजह से न्यूज़ में रहता है। पहला एक तो उनका वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के साथ इश्यूज और न्यूक्लियर वेपन को लेकर भी। तो यहाँ पर बताया गया ईरान जो है वो यूरेनियम को जो एनरिच करने की प्योरिटी है ट्वेंटी परसेंट तक रखेगा, इस तरह की स्टेटमेंट दी गई है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी द्वारा। ये एजेंसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन पहले भी पूछे गए थे। न्यूक्लियर एनरिचमेंट क्या होता है या यू यूएन की एक न्यूक्लियर वॉचडॉग की तरह काम करता है और इसका क्या फंक्शन होता है उसके बारे में, ठीक है। तो कई बार सवाल इस पर पूछे जा सकते हैं। आप लोगों को एक नीचे कमेंट करना कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो है ये मेजर क्या काम करती है, इसका मेजर काम क्या होगा, मॉनिटरिंग का है, सर्विलेंस का है, या कैसे ये काम करती है, उसका उसको अगर किसी को पता हो दो तीन पॉइंट्स में अगर आप नीचे कमेंट करना चाहें तो ज़रूर करिएगा। इसके बाद यहाँ पर आप दो तीन चीज़ें देख रहे हैं। पहला तो स्कॉटलैंड ये बोल रहा है कि हम यूरोपियन यूनियन का दोबारा ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर यूके को यानी यूनाइटेड किंगडम में दो तीन पार्ट कंट्रीज़ हैं उनको लीव कर सकते हैं और इंग्लैंड को जो वो सेपरेट कर सकते हैं। वो यहाँ पर रेफरेंडम के बारे में बात की जा रही है। इनके अलावा यमन के अंदर ब्लास्ट हुआ एक वेडिंग के अंदर और इसमें जो न्यूज़ आ रही है वो ये आ रही है रेड सी के आसपास ये है। तो रेड सी यहाँ पर आप देखेंगे हल्का सा यहाँ पर छोटा सा आपको दिखाई देगा रेड सी। तो रेड सी की ज्योग्राफिकल लोकेशन जस्ट एक बार विजिट करनी है ताकि ज्योग्राफिकली भी हम थोड़ा सा क्लियर रहें। यहाँ पर आप देखेंगे ये वेस्टर्न एशियन और अफ्रीकन कंट्रीज़ के बीच में पड़ेगा। यहाँ पर जूम आउट करेंगे तो ये रेड सी आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। और अगर इसके नेबरिंग कंट्री की बात करें तो यहाँ से Yemen, Saudi Arabia, Eritrea, Sudan, Egypt, ये जो है इसकी नेबरिंग कंट्रीज़ में आएगी, राइट। इनके अलावा अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा आगे जाएंगे तो जो इसराइल के आसपास ये वाला जाएगा, ये है गल्फ ऑफ अकबा और ये गल्फ ऑफ स्वेज या स्वेज कैनल यहाँ से होती है मेडिटेरेनियन सी के अंदर जाएगी, ठीक है। तो इसको ज्योग्राफिकली जस्ट ध्यान रखना कि इस तरह की चीज़ें, इस तरह के टर्म, इस तरह की वर्ड अगर न्यूज़ में आए तो उनको देखते रहना है। इसके अलावा यहाँ पर डेटा दिया गया एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री द्वारा कि रबी फूड ग्रेन कितना हो सकता है और क्या ये प्रीवियस का जो डेटा था उसको जो है एक्सटेंड कर सकता है या उसको एक्सीड कर सकता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने टारगेट बनाया कि 151.65 मिलियन टन का जो टारगेट था 2020-21 में, वो यह माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं उसको हम लोग क्रॉस कर जाएंगे, यानी जो रबी की क्रॉप्स है ये हम एक्सीड करेंगे इसके डेटा को लेकर, ठीक है। इनके अलावा रबी और खरीफ, क्योंकि ये पूरा का पूरा आप देखेंगे किसान मूवमेंट हो, इसमें एग्रीकल्चर सबसे ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है, तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो रबी क्रॉप्स, खरीफ क्रॉप्स, इनको ज़रूर पढ़ना है। अगर आप नीचे कमेंट करना चाहें कि रबी क्रॉप्स और खरीफ क्रॉप्स जो है वो मेजर कौन-कौन सी होती है, एमएसपी पर सवाल हो सकते हैं, अलग-अलग तरीके से सवाल की पॉसिबिलिटी क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी रहेगी एग्रीकल्चर एक टॉपिक रहता है उनका फेवरेट, जो कि ज्योग्राफी में भी पूछा जा सकता है और पूछा जा सकता है इकोनॉमिक कंसेप्ट से भी। तो वीट और मस्टर्ड जो है रबी की एक मेजर क्रॉप्स है, यानी गेहूं और सरसों ये एक मेजर है। बाकी जो हो सकती है अलग अलग हो सकती है। तो आपको नीचे कमेंट करना है रबी और खरीफ के जो क्रॉप्स है, दो तीन दो तीन आप जो भी मेंशन करना चाहें। हालांकि रबी के बारे में यहाँ पर मेंशन ऑलरेडी है कि हम गेहूं और सरसों इनको जो है इनका प्रोडक्शन ज़्यादा होने वाला है। तो यहाँ पर टारगेट के बारे में बताया गया कि हम उसको एक्सटेंड कर रहे हैं, यानी हमारा जो टारगेट था कि इतना क्रॉप्स प्रोडक्शन हो सकता है उससे कहीं ज़्यादा दो तीन टन जो है मिलियन टन वो ज़्यादा ही प्रोडक्शन होगा। इनके अलावा गवर्नमेंट क्या बोल रही है, मिनिस्टर साहब ने स्टेटमेंट दिया कि हमने टेन थाउजेंड फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस को बनाया और इससे एक लाख करोड़ का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बनाया। इस, इसका पूरा का पूरा बेनिफिट होगा फार्मर्स को और इस एग्रीकल्चर सेक्टर में कहीं ना कहीं बूस्टअप देखने को मिलेगा। हालांकि इस तरह के स्टेटमेंट से और उसके बाद जो मोमेंट चल रहा है, एजिटेशन चल रहा है फार्मर्स का दिल्ली के आसपास, एक अलग तरीके का लिंक है। और क्योंकि इस तरह के जो स्टेप है, गवर्नमेंट का टारगेट था कि 2022 तक हम जो किसान हैं, फार्मर्स, उनकी इनकम को डबल करना चाहते हैं, दोगुना करना चाहते हैं, वो पूरा का पूरा प्रोसेस होने में अभी टाइम लगेगा। और अभी ऐसा लग रहा है कि 2022 में तो शायद संभव ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमने जो टारगेट अचीव करना उसके लिए दस पंद्रह दस से बारह परसेंट की ग्रोथ रेट हासिल करनी होगी, जो कि फ़िलहाल इतना पॉसिबल नहीं है। इसके बाद हम लास्ट पेज पे जाएंगे और लास्ट पेज में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में बताया गया है। और यहाँ पर पहला जो आर्टिकल दिया गया कि why people with prior infection still need vaccination या वैक्सीनाइजेशन, सॉरी वैक्सीनाइजेशन, यानी उनको इंजेक्शन क्यों चाहिए, दवाई क्यों चाहिए जब उनको पहले से कोई इन्फेक्शन हैं, राइट। तो इसके बारे में इन्होंने डिटेल से बताया और अलग-अलग चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। पहली बात कि वैक्सीन को लेकर पूरा का पूरा डिस्कशन हम देख रहे हैं, कैसे एक मॉडिफाइड होता है इम्यून इवेजन्स के अंदर और कैसे ये वायरस जो है काम करता है, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया गया है। मैं ये आपको ये जो आर्टिकल है मैं आपको पर्सनली बोलूँगा कि आप इसको खुद पढ़िएगा, क्योंकि हमें एक आर्टिकल पढ़ाना और समय का एक इश्यूज होने वाला है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो हमारा छूट जाएगा, क्योंकि संडे को थोड़ा सा पेपर लेंथी होता है, तो इसलिए दो पार्ट्स में भी कंप्लीट करवाना इतना ईजी नहीं होता। हम क्योंकि डिटेल से अब पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर बात करेंगे एक न्यू मेजर क्या हो सकता है ताकि वेदर को प्रेडिक्ट किया जा सके, और जो सिटीज़ के अंदर रेन्स आती है, टाइड्स आती है, उनको कैसे हम ओवर फ्लडिंग से रोक सकते हैं। यहाँ पर चेन्नई के बारे में डिस्कशन किया गया या मुंबई के बारे में या जितनी भी मेजर सिटीज़ उनके बारे में डिस्कशन किया गया, कैसे हम उनको कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे रोक सकते हैं। यहाँ पर बताया गया कि सी फोर्टी सिटीज़ की एक रिपोर्ट अभी रिसेंटली रिलीज की 2018 के अंदर, और 2050 तक पाँच सौ सात सत्तर, पाँच सौ सत्तर जो सिटीज़ है कोस्टल सिटीज़, वो कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट कर रही है कि वो सी लेवल के राइज होने की वजह से उनको प्रॉब्लम होने वाली है, और 800 मिलियन लोग जो है इसकी वजह से रिस्क होगा।
क्योंकि सी लेवल राइज होगा, सर्ज आएंगी, उसकी वजह से इनलैंड एरियाज़ के अंदर भी फ्लड आ सकती है हैवी रेनफॉल की वजह से। इसी चीज़ को लेकर एनालिसिस किया गया है कि न्यू मैट्रिक्स क्या कहते हैं और कैसे फ्लड का एक बेटर मैनेजमेंट हो सकता है, उसके बारे में ये पूरा का पूरा आर्टिकल होने वाला है या पूरा की पूरी न्यूज़ आप कह सकते हैं। तो इसी के बारे में बताया कि कोस्टल सिटी को अंडरस्टैंड करने के लिए फ्लड्स के रीजन्स को हमें समझना पड़ेगा कि फ्लड्स क्यों आ रही है। तो पहली बात, आप जितनी भी सिटीज़ देखेंगे, चाहे वो चेन्नई हो, मुंबई हो या दूसरी जो मेजर सिटीज़ भारत के अंदर है, इसमें कई सारे रीजन्स हैं। एक तो जो लोकल वो होते हैं, वाटर स्टोरेज होते हैं, जैसे कुछ रिवर्स हैं, लेक्स हैं, वो बहुत ज़्यादा मतलब उनकी सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है, प्रॉपरली उनको क्लीन अप नहीं किया जाता, साफ़ सफाई वहाँ पर नहीं है, तो इस वजह से वहाँ पर लगातार जो है वो फ्लड, क्योंकि पानी जाएगा कहाँ, पानी स्टोर होने की कैपेसिटी नहीं है, राइट। इनके अलावा क्योंकि कॉन्क्रीट के पूरे के पूरा सिस्टम बनाया गया है, तो मिट्टी मतलब जो इसको बोलते हैं ना खाली ज़मीन, वो नहीं रही, तो इस वजह से पानी इन्फिल्ट्रेशन नहीं हो पा रहा, तो पानी एक जगह खड़ा रहता है और पानी अगर इकट्ठा होगा, फ्लड आएगी, तो कई सारे रीजन इसके इम्पैक्ट होने वाले हैं, सोशली, मेंटली और हेल्थ का एक बड़ा कंसर्न ये हो सकता है। तो उसके लिए कैसे यहाँ पर तीन सिटीज़ के बारे में इन्होंने डिस्कशन किया। पहली है मुंबई, इसके अलावा जगदीश जगदीश सिंहपुर है ये ये डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा के अंदर, और ग्रेटर चेन्नई कॉरपोरेशन। इन चीज़ों का एनालिसिस किया गया कि कैसे हम बेटर मैनेजमेंट कर सकते हैं, कैसे हम पूरे के पूरे सिस्टम को एनालिसिस करें ताकि ये लो हेजर्ड कैटेगरी के अंदर आए या फिर इसका नुकसान जो है कम से कम हो, और उसके लिए फ्लड को मॉनिटरिंग करना हो, बेटर मैनेजमेंट करना हो, फ्लड के रिस्क को कम करना हो, उसके लिए कैसे हम इस सिस्टम को इस तरीके टेक्नोलॉजी की मदद हो, या जो पूरे के पूरे जो कैचमेंट एरियाज़ होते हैं, छोटी छोटी रिवर्स होती हैं, इनको क्लीन अप करना, इनको साफ़ सफाई करना बहुत ज़रूरी है। तो इसी चीज़ को लेकर पूरा का पूरा ये आर्टिकल्स है, पूरी की पूरी ये न्यूज़ है। हालांकि इन्होंने डिटेल से नहीं बताया कि क्या क्या प्रोसीजर हम इसमें हो सकते हैं, यानी वही सेम चीज़ें कि अगर फ्लड को कैसे पानी को कैसे हम लोग जो वो एक जगह स्टोर होने से रोक सकते हैं, उसके लिए जो कैचमेंट्स हैं, छोटी छोटी रिवर्स है, लेक्स है, इनको साफ़ स्वच्छ रखना ज़रूरी है। और क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग तो रीज़न है ही एक, इन बैलेंस हो रही है लाइफ, ये इन बैलेंस हो रही है फ्लड और पूरा का पूरा सिस्टम, उसको कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है कि हम मैक्सिमाइज़ करें फॉरेस्ट ट्रीज़ को, या मैंग्रोव फॉरेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। खासकर मुंबई में देखा गया कि मुंबई में अगर इस साइड मैंग्रोव फॉरेस्ट को इम्प्लीमेंटेशन कर दिया जाता है तो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाते हैं, पॉजिटिवली फ्लड को कंट्रोल करने में मदद कर सकते हैं इस तरह के फॉरेस्ट, ठीक है। तो इससे इसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन शुरू करने से पहले, क्योंकि ये पूरा का पूरा प्रोसेस जो हम कर रहे हैं The Hindu newspaper और एडिटोरियल को डिफरेंट करने का, ये थोड़ा टाइम लेगा स्मूथ होने में, तो इसमें मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि धीरे धीरे एक स्मूथनेस में जाए, तो it will take some time, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ठीक है। दो चार दिन में, एक हफ्ते में हम लोग प्रॉपरली जो है उसमें सफल भी होंगे और अच्छे से इसको करेंगे।
तो वो हम लोग कंटिन्यू करेंगे। आप लोग सपोर्ट करते रहिए इसी तरीके से। आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। कभी कभी अप्स एंड डाउन्स आते हैं ह्यूमन लाइफ्स में, तो वो हमारे साथ भी होता है। विंटर बहुत ज़्यादा है, ठंड बहुत ज़्यादा है, तो टेम्परेचर कम है, तो कई बार इस तरह की सिचुएशन होती है कि हम अपना बेस्ट नहीं दे पाते, लेकिन कोशिश करेंगे और अच्छा करने की, आप लोगों के साथ मेहनत करने की। जो सवाल पूछे जाते हैं प्लीज़ एंगेजमेंट दिखाइए, उसमें अपने आंसर ज़रूर दीजिए ताकि आप उसमें एक्टिव पार्टिसिपेशन कर पाएँ। क्वेश्चन नंबर 96 है, 2015 का पूरा का पूरा पेपर हम आज ख़त्म करेंगे और पांच क्वेश्चन कर, ये क्वेश्चंस आपके लिए रामबाण की तरह होंगे, आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट लगेंगे जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे, यानी एग्जामिनेशन में इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा, बेसिक आइडिया आपको होगा जब आप पढ़ेंगे। तो कलमकारी पेंटिंग के बारे में पूछा गया कि कलमकारी पेंटिंग क्या है, और मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ, ये एक हैंड मेड कॉटन टेक्सटाइल है साउथ इंडिया के अंदर, ठीक है। तो इस तरह के सवाल जनरली पूछे जाते हैं UPSC में। उन सवालों के पैटर्न को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इस तरह के, जब आप पढ़ने जाएंगे तो इस तरह की चीज़ें ध्यान में रहें। तो कलमकारी चित्रकारी क्या है? एक दक्षिण भारत में सूती वस्त्र पर हाथ से की गई चित्रकारी ये है, 96 का, ठीक है। 97 नंबर क्वेश्चन है कि सीड विलेज कंसेप्ट क्या है। यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिए गए कि एक फार्मर्स को जो है वो एंकरेज करना है कि वो अपने सीड्स को यूज़ करे और यूज़ डिस्करेज करना है कि दूसरे इसको जो है बाय ना करें। या इसमें हम सीधा अगर आप आंसर पे जाएंगे तो राइट आंसर यही है सेकंड, कि फार्मर सीड विलेज का जो कंसेप्ट है वो कर रहा है involving the farmers for training in quality seed production and thereby to make available quality seeds to others at appropriate time and affordable cost. Hindi में देख लीजिए इसका, बीज ग्राम संकल्पना जो है इसका सर्वोत्तम उद्देश्य क्या है। इसका मतलब क्या है, किसानों को गुण गुणवत्ता गुणवत्ता युक्त बीज उत्पादन का प्रशिक्षण देने में लगाना और उनके द्वारा दूसरे को समुचित समय पर तथा वहन करने योग्य लागत में गुणवत्ता युक्त बीज उपलब्ध करवाना। तो इसका आएगा सेकंड। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 98 है। 98 में पूछा गया कि एक गवर्नमेंट में डेफिसिट है, अगर एक प्रेसिडेंट डेफिसिट देखने को मिल रहा है तो क्या चीज़ें गवर्नमेंट द्वारा उठाई जा सकती है कि अपने डेफिसिट या घाटे को कम कर सकती है। चार स्टेटमेंट है कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को रिड्यूस कर सकती है, न्यू वेलफेयर स्कीम को लॉन्च कर सकते हैं, सब्सिडी को रेशनलाइजेशन या थोड़ी सी तार्किक कर सकते हैं, या एक्सपेंडिंग इंडस्ट्रीज़ यानी इंडस्ट्रीज़ को जो है उद्योग को जो बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये हिंदी में आराम से पॉज कर लेना एक सेकंड के लिए और पढ़ लेना, ठीक है। ये पूरा का पूरा कि कैसे निरंतर घाटे का बजट रहा है, कैसे हम उसको कम कर सकते हैं, राजस्व व्यय में कमी लाकर, नई कल्याणकारी योजनाएं बनाकर, उपदानों या सब्सिडी का युक्तिकरण करके, उद्योगों का विस्तार करके। तो अगर आप चार स्टेटमेंट को देखेंगे तो सबसे पहले अगर बजट बढ़ रहा है, ठीक है, बजट सॉरी बजट डेफिसिट बढ़ रहा है या डेफिसिट आपको घाटा देखने को मिल रहा है, तो इंडस्ट्रीज़ को हम एक्सपेंड नहीं कर सकते, इंडस्ट्री और ज़्यादा नहीं लगा सकते, पहले ही घाटे में है। तो चार नंबर ये जो स्टेटमेंट एक गलत हो जाएगी, यानी ऑप्शन डी कट जाएगा। इसके बाद थ्री जो रेशनलाइजेशन रेशनलाइजिंग सब्सिडी है ये सही हो जाएगा, यानी तीन आएगा ही आएगा, तो इसका मतलब एक ये सी वाला आंसर नहीं होगा, केवल एक नहीं आएगा।
सेकंड स्टेटमेंट है न्यू वेलफेयर स्कीम, अगर न्यू वेलफेयर स्कीम लॉन्च करेंगे तो और ज़्यादा एक्सपेंडिचर बढ़ जाएगा, तो ये भी नहीं होगा। तो इसमें वन एंड थ्री यानी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को रिड्यूस कर सकते हैं और सब्सिडी को रैशनलाइजेशन कर सकते हैं, तो इसमें वन एंड थ्री एक आंसर जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। इसके अलावा ज्योग्राफिकल इंडिकेशन में बताया गया कि तीन स्टेटमेंट दिए गए, इनमें से कौन सा ज्योग्राफिकल इंडिकेशन या ज्योग्राफिकल इंडिकेशन स्टेटस है। अभी हमने जो संबलपुरी और इक्कत साड़ीज़ के बारे में कुछ पढ़ा था, तो इसी से रिलेटेड इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। चेक करना है इस तरह के कि वो इक्कत जो है वो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है कि नहीं है उसको। तो यहाँ पर बताया गया बनारस बारकोड्स और साड़ीज़, राजस्थानी दाल बाटी चूरमा या तिरुपति लड्डू। तो इसमें जो राइट आंसर है वो वन एंड थ्री है। राजस्थानी दाल बाटी चूरमा को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वन एंड थ्री है। तो इस पर एक बार फिर से क्वेश्चन पूछा था ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, तो ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंडर जो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है और जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट उसके अंडर ये आता है, आप वहाँ पर भी पढ़ेंगे। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं, ये Indian renewable energy development agency limited के बारे में है। दो स्टेटमेंट दी गई है, इन दो स्टेटमेंट में बताना कि कौन सी सही है। It is a public limited government company और it is a non banking financial company. ठीक है, हिंदी में आराम से देखिए यहाँ पे कि भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी क्या है, एक पब्लिक लिमिटेड सरकारी कंपनी है या एक गैर बैंकिंग कंपनी है, दोनों सही है या कौन सा सही है। तो हिंदी यहाँ पर आप देखेंगे Indian renewable energy development agency limited जो है एक मिनी रत्न है कैटेगरी वन के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और ये कंट्रोल के इसके अंदर है ministry of new and renewable energy. ये यहाँ पर लिखा गया पब्लिक गवर्नमेंट कंपनी है, लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी है। इसके अलावा नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी है ये। ठीक है, तो ये जो सेम स्टेटमेंट है यहाँ पर सेम आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पर सेम, ठीक है, ये सेम होगा। तो आज के The Hindu में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।